रामनवमी पर हिंसा के खिलाफ एक्शन में ममता सरकार, CID को सौंपी जांच, बीजेपी ने लगाए थे गंभीर आरोप। नमस्कार दोस्तों, मैं रत्नम सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। पश्चिम बंगाल के howrah में हिंसा के बाद से राजनीति अपने चरम पर है। इसी बीच शनिवार को बड़ी खबर सामने आ रही है। पश्चिम बंगाल के howrah में रामनवमी के दिन हिंसा की CID जांच करेगी। राज्य सरकार ने CID जांच का आदेश दिया है। इलाके में पुलिस की गश्त भी बढ़ा दी गई है। CID के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप समेत कई ब्रांच जांच में शामिल होंगे। इसमें DIG rank के अधिकारी होंगे। दरअसल राज्य की प्रमुख विपक्षी पार्टी बीजेपी ने हिंसा को लेकर ममता सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने ममता बनर्जी पर जुलूस के दौरान पथराव करने वालों को क्लीन चिट देने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा, सवाल यह है कि ममता कब तक हिंदू समुदाय पर हमले करती रहेंगी। howrah में हुई हिंसा पर बीजेपी ममता सरकार पर हमलावर है। बीजेपी के नेता शुभेंदु अधिकारी ने भी howrah हिंसा में विदेशी साजिश बताते हुए मामले की CBI जांच की मांग की थी। उन्होंने कहा कि बंगाल में कानून व्यवस्था पूरी तरह फेल हो चुकी है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल बीजेपी के लोकसभा सांसद जगन्नाथ सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर मामले में NIA जांच की मांग की है। उनका कहना है कि हिंसा के कारणों का पता लगाना चाहिए। इसके लिए उन्होंने केंद्रीय बलों के हस्तक्षेप का अनुरोध किया है। हिंसा के बाद से इलाके में धारा 144 लगा दी गई है और पुलिस द्वारा लगातार माइंग की जा रही है। howrah में कुछ 80 जेबों में 3 अप्रैल तक धारा 144 बढ़ाई गई है। इसके अलावा howrah के कई इलाकों में 1 अप्रैल रात 2 बजे तक इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं। Bureau report, Trigger News.